हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में सही जॉब पे। तो हम आप लोग के साथ फिर से जुड़ चुके हैं एक नए रिक्वायरमेंट के साथ। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं तो Maruti Suzuki India private limited company, जिसका प्लांट आपको मानेसर और गुड़गांव में देखने को मिल जाएगा। तो वहाँ के लिए जो है एफटीसी के लिए जो है भर्ती प्रक्रिया निकल के आ चुकी है, जिसके तहत आईटीआई पास आउट उम्मीदवारों को तीन साल के लिए जो है रखा जाता है। पैंतीस हज़ार तक जो है आप सबको इसमें सीटीसी सैलरी देखने को मिल जाती है। आईटीआई पास आउट कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहते हैं। अट्ठारह से छब्बीस साल एज लिमिट रहने वाला है। तो फार्म इसका ओपन हो गया है। जो भी कैंडिडेट maruti Suzuki में जॉब करना चाहते हैं तो आप सब जो है इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं इसका आवेदन लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया हूँ, वहाँ पे जाएँ और जो है इस फार्म को ज़रूर भरें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के लास्ट में जो है आपको लास्ट तक बने रहिएगा, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आप सबको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूँ कि कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल रहने वाले हैं। तो सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगा, वीडियो के लास्ट तक बने रहें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है खुल के सामने आपके आएगा, जिसमें फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट के लिए जो है फार्म जो है निकाला गया है। एलिजिबल क्वालिफिकेशंस की बात कर लें तो इसमें आपका आईटीआई पास आउट होना आवश्यक है। अट्ठारह से छब्बीस साल तक के जो है कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहेंगे। एनसीबीटी और एससीबीटी दोनों लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप सबका सिलेक्शन जो है आपका ऑनलाइन टेस्ट, पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से कराया जाएगा। तो आप सबको जो है फॉर्म भरने के लिए नीचे आने होंगे, जहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा प्रोसीड का। तो प्रोसीड आप बटन पे जो है क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आपका जो है ऑप्शन खुल के आपके सामने आएगा, जिसमें ऑल। तो दोस्तों आप पहली बार फॉर्म भर रहे हो तो आप जो है क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है न्यू रजिस्ट्रेशन का जो है लिंक खुल के सामने आएगा, जिस पर क्लिक here पे आप क्लिक करेंगे तो जो है आपका ये लिंक ओपन होगा, जहाँ पे आप सबको इसमें अपना जो है कैटेगरी सिलेक्ट ऑटोमेटिक रहेगा। आपको जो है maruti Suzuki में किस कैटेगरी में आप काम कर चुके हैं, तो यहाँ पे सी डब्ल्यू, टी डब्ल्यू और अप्रेंटिस, ये तीन कैटेगरीज आपके सामने आएगा। तो मैं आपको बता दूं तो इस रिक्वायरमेंट में वही लोग एलिजिबल होते हैं जो लोग maruti Suzuki में सी डब्ल्यू, टी डब्ल्यू या अप्रेंटिस तीनों में से किसी एक कैटेगरी में अपना जो है संपूर्ण योगदान देके वर्क जो है एक्सपीरियंस लिए हैं, तो वही लोग इसमें एलिजिबल रहते हैं। अगर आपने सी डब्ल्यू किया है या टी डब्ल्यू किया है या अप्रेंटिस कोई भी एक किया है तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे। आपको अपना कैटेगरी चूज कर, कर लेना है। उसके बाद जो है स्टाफ आईडी, जब maruti Suzuki में आप जॉब करेंगे तो आपको कुछ टिकट नंबर मिलता है, जो आपका पंचिंग कार्ड होता है उसका नंबर होता है। तो जो भी कैंडिडेट जॉब किए होंगे उनको पता होगा, तो वो, वो जो है अपना टिकट नंबर यहाँ पे फिलअप करेंगे। फिर अपना इंटर आधार, अपना आधार नंबर फिलअप करेंगे। उसके बाद जब सबमिट करेंगे तो आपका जो है यहीं पे एलिजिबल not eligible लिखेगा। अगर आपका जो है एलिजिबल लिखता है तो आप आगे का फार्म भर सकते हैं। अगर आपका not eligible लिखता है यहाँ पे तो आप जो है इस फार्म को नहीं भरेंगे। जो सबमिट बटन है इसके जस्ट सामने ही आपका एलिजिबल और not eligible mention किया रहेगा। जो लोग का जो है not eligible दिखाएगा वो लोग अगले बार ट्राई करेंगे, और जो एलिजिबल दिखाएगा जिनका वो लोग अपना फार्म स्वेच्छा अनुसार जो है भर सकते हैं।
नीचे आप आएंगे तो आपको जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन फार्म खुल फार्म जो है खुल के सामने आएगा। उसके बाद जो है इसको फिलअप करेंगे तो फिर आपका आईटीआई डिटेल्स फिलअप करना होगा, Aadhaar details, PAN card details. उसके बाद जो है present address, permanent address. Permanent address में आप देखेंगे तो यहाँ पे हर एक राज्य का लगभग जो है शो करने वाला है, जिसमें अभी तो फ़िलहाल पांच राज्य दिए गए हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, पंजाब और हरियाणा, इतने राज्य के लिए जो है ये रिक्वायरमेंट अभी निकाला गया है जो है एफटीई का। तो इस चीज़ का ध्यान रखते हुए आप फार्म को अप्लाई करेंगे और उसके बाद जो है अपना डॉक्यूमेंट आपको जो है सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट डॉक्यूमेंट्स करके आप अपलोड करेंगे। जो है यहाँ के बाद जो है आपका टी डब्ल्यू का जो प्रोसेस होता है उसके अकॉर्डिंग इस फार्म को भरेंगे, अप्लाई करेंगे। उसके बाद जो है कॉल या मैसेज के माध्यम से आपको सूचना दिया जाएगा कि कब कहाँ पे इंटरव्यू के लिए आना होगा। समय रहते हुए आप इस फार्म को अप्लाई करें। कोई डाउट है तो कमेंट करें और ऐसे ही लेटेस्ट रिक्वायरमेंट की जानकारी पाने के लिए एक बार हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए रिक्वायरमेंट नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।